दोस्तों, आज हम बनाएंगे कॉर्न के पकौड़े। बहुत ही Crispy व टेस्टी बनते हैं। इन्हें बनाकर आप एक से दो दिन तक स्टोर कर सकते हैं। ये ऐसे ही क्रिस्प बने रहते हैं और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये दो भुट्टे ली है। इनके रेसे निकालने के बाद इनको धुल लिया है। अब सबसे पहले हम इनके दाने निकाल लेंगे। चाकू से इनके दाने आसानी से निकल जाते हैं। आप चाहें तो इन्हें ग्रेट करके भी ले सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए दूधिया भुट्टे लीजिएगा, इससे पकौड़ों का टेस्ट अच्छा आता है। इस तरह से हमने दोनों भुट्टों के दानों को अलग कर ली है। अब मिक्सर जार लेंगे, इसमें हम ये भुट्टों के दाने डाल देंगे। थोड़े से दानों को हमने बचा ली है, इनका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। और इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्च, दो से तीन लहसुन की कलियां, दो छोटे टुकड़े हमने अदरक की ली है, आधा छोटा चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे और इनको बिना पानी डाले पीस लेंगे। भुट्टों में मॉइस्चर होता है तो ये आसानी से पीस जाते हैं। इनको हमने बाउल में निकाल ली है। अब इसमें हम ये दाने वाले भुट्टे डाल देंगे जो हमने बचा कर रखी थी। एक प्याज हमने ली है लंबाई में काट कर और एक कच्चे आलू को हमने ग्रेट करके ले ली है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब बाइंडिंग के लिए यहाँ पर हम ले रहे हैं दो बड़े चम्मच अरारोट। इसकी जगह आप कॉर्नफ्लोर या चावल का आटा भी ले सकते हैं। इससे पकौड़े और भी ज़्यादा Crispy बनते हैं। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और दोस्तों, इन पकौड़ों को आप सिर्फ आलू या सिर्फ प्याज डालकर भी बना सकते हैं। आलू डालने से पकौड़े क्रंची बनते हैं और टेस्टी लगते हैं। और देखिए, इसमें हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। कॉर्न के मॉइस्चर से ही इनको हमने अच्छे से मिला लिया है। इस तरह से ये पकौड़े बहुत ही कुरकुरे बनेंगे। अब चलिए इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने कढ़ाई में तेल गरम कर ली है। अब जिस शेप में आपको पकौड़े बनाना हो, गोल, लंबा, चपटा, उस शेप में बनाकर इनको फ्राई कर लीजिए। इनको स्टोर करना हो तो इनकी छोटी-छोटी बड़ियाँ बनाइएगा और तेल में डालते जाइएगा। पकौड़ियाँ जितनी टेढ़ी मेढ़ी होती हैं उतनी ही कुरकुरी बनती हैं। और डालने के बाद इनको दो तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। उसके बाद इनको पलटिएगा और मीडियम आंच पर इनको थोड़ी देर तक सेकिएगा, जिससे कि ये अंदर तक Crispy हो जाएं।
और देखिए, इनको उलटते पलटते हुए चार से पाँच मिनट तक हमने इनको फ्राई कर ली है। अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है तो अब हम इनको निकालेंगे। ये कॉर्न के पकौड़े बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं। इधर आप चाय रखेंगे, इधर पकौड़े तैयार हो जाएँगे। वैसे ये पकौड़े इतने टेस्टी होते हैं ना कि आप इधर तलते जाएँगे और इधर सब चट करते जाएँगे। पर इनको एयर टाइट डब्बे में भरकर एक से दो दिन तक फ्रीज में स्टोर करके भी रखेंगे ना तो ये ऐसे ही क्रिस्प बने रहेंगे। बारिश में चाय के साथ इनका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। और एक बार इस तरीके से ये पकौड़े बना लेंगे ना तो आप ये पकौड़े बार-बार बनाना चाहेंगे। तो दोस्तों, इस मानसून एक बार इस bhutte ke pakode बनाकर ज़रूर देखिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।